Good morning to everyone. तो आप लोग कैसे हैं? आई होप कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं क्लास टेंथ का third chapter metals and non metals का लेक्चर नंबर सेवन, जिसके अंदर की आप पढ़ेंगे reaction between metal and non metal and how to it react. मतलब कि मेटल और नॉन मेटल के बीच में रिएक्शन होने के बाद किस टाइप का नेचर, किस नेचर का जो है वो सब्सटेंस बनता है, किस टाइप का कंपाउंड बनता है और ये दोनों आपस में रिएक्शन क्यों करते हैं और कैसे करते हैं, हाउ एंड वाई, मतलब क्यों और कैसे। इज दैट ओके? मतलब कैसे रिएक्ट करते हैं, आखिर क्यों रिएक्ट करते हैं, इसके बारे में हम लोग इसके बा-, इस लेक्चर के अंदर देखेंगे। तो चलिए बिना देर के हुए हम लोग इस, इसको स्टार्ट करते हैं। देखो, जैसा कि जितने भी कंसेप्ट थे मेटल से रिलेटेड और जितने भी कंसेप्ट थे नॉन मेटल से रिलेटेड, हमने सारे के ऊपर बहुत ही अच्छे से फोकस किया। फिजिकल प्रॉपर्टी, केमिकल प्रॉपर्टी और उसकी रिएक्टिविटी, साथ ही साथ नॉन मेटल्स के बारे में भी उसकी रिएक्टिविटी का चर्चा हमने किया था और उसका यूज़ कहाँ कहाँ होता है। आज हम ये देखेंगे कि मेटल अपना टेंडेंसी कैसा रखता है और नॉन मेटल का क्या प्रॉपर्टी है, क्या टेंडेंसी वो रखता है और दोनों किस तरीके से रिएक्ट करते हैं। तो सबसे पहले एक बात तो हम आपको बता दें कि मेटल की जो केमिकल प्रॉपर्टी थी उसके अंदर हमने आपको एक बात बताया था कि जो मेटल्स जो होते हैं वो इलेक्ट्रोपॉजिटिव होते हैं, मतलब कि उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है। जब तक वो पॉजिटिव है तभी तक वो मेटल है। अगर गलती से भी निगेटिव चार्ज प्रोड्यूस होता है तो उसको अपने मेटल्स वाले ग्रुप से निकाल देते थे एलिमेंट्स। ऐसा हमने प्रूफ किया था लेक्चर के अंदर में। Is that okay? अभी जो है वो नॉन मेटल्स की क्या टेंडेंसी थी कि उसके ऊपर निगेटिव चार्ज होता था, मतलब जो इलेक्ट्रॉन लॉस करने की टेंडेंसी रखते हैं वो मेटल होते हैं और जो इलेक्ट्रॉन गेन करने की टेंडेंसी रखते हैं वो नॉन मेटल होते हैं। जनरली हम लोगों ने यही देखा था। ऐसे तो काफ़ी अच्छे से इसके ऊपर हमारा सारा लेक्चर है, अगर आपने नहीं देखा तो वो सारे लेक्चर को जरूर देखें कर करके, तो उसके अंदर बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा और बहुत सारे ऐसे चीज़ें हैं जहाँ से कि वो अगर वह उस लेक्चर को देखते हो तो ये लेक्चर और भी आसानी से आप समझ सकते हो। तो मेटल की टेंडेंसी क्या होती है इलेक्ट्रॉन लॉस करने की, और नॉन मेटल की जो टेंडेंसी होती है वो इलेक्ट्रॉन को क्या होती है, गेन करने की टेंडेंसी है। और यही चीज़ होना भी चाहिए, यही चीज़ हम लोग को चाहिए भी कि मेटल इलेक्ट्रॉन लॉस कर रहा है और नॉन मेटल इलेक्ट्रॉन गेन कर रहा है, तो एक लॉसर हो गया और एक गेनर हो गया, मतलब कि एक गेन करने वाला हो गया और एक लॉस करने वाला। तो जाहिर सी बात है दोनों बहुत ही आसानी से कंबाइंड कर लेगा। तो अगर कहीं भी ऐसा आप देखें कि कोई एक लॉस कर रहा है और एक गेन कर रहा है और दोनों अगर ऐसी स्थिति में अगर कंबाइंड कर रहा हो तो उससे बना हुआ कंपाउंड को, उससे बना हुआ सब्सटेंस को हम लोग आयनिक कंपाउंड कहते हैं। मतलब कि those types of substance which is form by the transfer of electron is known as ionic compound. मतलब कि अगर इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफर करने से, ट्रांसफर का मतलब कंप्लीटली ले लेने से, कंप्लीटली दे देने से अगर बन जा रहा है, कोई कंप्लीट लॉस कर दिया और वैसी इलेक्ट्रॉन को कंप्लीटली ले ले रहा है, तो ऐसी स्थिति में जो बना हुआ सब्सटेंस होता है वो आयनिक कंपाउंड कहलाता है। और जो दोनों के बीच में जो बॉन्डिंग बनती है उसको आयनिक Bond कहते हैं। क्या कहते हैं बाबू? Ionic bond. चलो हम लोग पहले डेफिनेशन लिख लें, फिर उसका एग्जाम्पल देख लें और उसके बाद Bond को देखें कैसे करता है सारा कुछ। Is that okay? तो सबसे पहले हम यहाँ लिखेंगे कि when metal react with non metal, when metal, आप भी साथ में लिखिए, react with non metal then form, then क्या बाबू, form ionic compound, form ionic compound. Ionic compound का मतलब क्या हो जाएगा? तो आयनिक वर्ड का मतलब क्या है, आयनिक कंपाउंड का मतलब क्या है बाबू? तो those substance, those substance which is formed, which is formed by the complete transfer of electron, by the complete transfer of electron. मतलब कि वैसा सब्सटेंस जो इलेक्ट्रॉनों के कंप्लीट ट्रांसफर से बनता हो, हम लोग उसको क्या कहते हैं? आयनिक कंपाउंड कहते हैं। Is that okay? चलिए, लेकिन कैसे, कैसे? तो देखो हम एक एग्जाम्पल ले रहे हैं, मान लो हम ले लेते हैं सोडियम, ठीक है। सोडियम के एटॉमिक नंबर है 11, तो इसकी कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगी? 281। हमने सारा कुछ आपको सिखाया था फर्स्ट लेक्चर के अंदर में ही। तो 281, तो जाहिर सी बात है ये 1 इलेक्ट्रॉन को लॉस कर देगा। क्यों लॉस करेगा? क्योंकि सारे एलिमेंट्स क्या चाहते हैं? चाहते हैं कि हम अपने नियरर इनर्ट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को अचीव कर लें। तो नियरर इनर्ट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को अगर अचीव करना चाहेगा तो सोडियम 1 पॉजिटिव में चेंज होगा जब ये 2 8 बनेगा, चूंकि इसके नियरर जो इनर्ट हैं, नियरर इनर्ट है नियॉन, नियॉन के एटॉमिक नंबर है 10 और इसकी कॉन्फ़िगरेशन है 2 8, तो इसकी भी कॉन्फ़िगरेशन 2 8 के जैसा हो गया। कब? जब ये सोडियम 1 पॉजिटिव में आ गया। कोई दिक्कत नहीं। अब क्लोरीन को हम ले ले लिए 17, इसकी एटॉमिक नंबर है 2 8 7। अब इसको 1 इलेक्ट्रॉन चाहिए, जो इलेक्ट्रॉन ये लॉस करेगा वही इलेक्ट्रॉन को ये गेन कर लेगा, तो ये सी एल वन माइनस में चेंज हो जाएगा, जिसकी कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगी 2 8 8। और इसके सिमिलर जो होंगे वो कौन होंगे? आर्गन। आर्गन के एटॉमिक नंबर 18 है, 2 8 8, ये दोनों आपस में सेम हो गया, ठीक है। अब हम यहां से ले लेंगे सोडियम 1 प्लस को और यहां से ले लेंगे क्लोरीन 1 माइनस को। अब इसकी वैलेंसी 1 है, इसकी भी वैलेंसी 1 है, क्रॉस करेंगे, दोनों का चार्ज अपोजिट है, नंबर इक्वल है, कैंसिल हो जाएगा, तो बन जाएगा NaCl, sodium chloride. तो यहां जो है सोडियम अपना एक इलेक्ट्रॉन इस क्लोरीन को दे दिया और आपस में दोनों मिलके कंबाइंड हो गए और बना दिए sodium chloride. Is that okay? जब ये सोडियम क्लोराइड बना तो यहाँ कंप्लीट ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन से ये बना हुआ सब्सटेंस है, तो कंप्लीट ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन से बना हुआ सब्सटेंस है, तो हम लोग इसको कह देंगे ionic compound. Is that okay? लेकिन दो दोनों के बीच में जो बना हुआ बॉन्डिंग होगी, हम लोग उस Bond को बोलेंगे आयनिक Bond. क्या, कौन सा Bond बोलेंगे? आयनिक Bond. ये दोनों में जो बना हुआ Bond होगा वो आयनिक Bond है। ऐसे हम लोग Bond का मतलब क्या समझते हैं या बॉन्डिंग क्या होती है? Bonding is a hypothetical, imaginary का लो, एक केमिकल फोर्स होता है जो कि दो एटम को स्ट्रांगली हेल्डेड, मतलब कि एक दूसरे को पकड़ के रखता है। हम यहाँ डिफाइन कर दे रहे हैं what is Bond, तो बता दे रहे हैं कि it is a, what is Bond, तो यहाँ लिख दे रहे हैं it is a chemical force by which two atoms are helded strongly, है ना। Bond क्या है बाबू? Bond क्या है? तो Bond है कि ये एक केमिकल फोर्स होता है जिसके माध्यम से कि दो एटम्स जो होते हैं वो आपस में स्ट्रांगली क्या होते हैं, हेल्डेड होते हैं, एक दूसरे को पकड़ के रखते हैं। जैसे देखो, मान लो शादी ही होता है तो लड़के की जो शेरवानी की जो दुपट्टा होता है, लड़की के जो आंचल होता है उसमें बांध देते हैं, तो वो बांधने के वजह से लोग बैठे हुए हैं, ऐसा तो है नहीं। अरे वो तो अट्रैक्टिव फोर्स की वजह से बस बांधा हुआ है, ऐसा नहीं कि उसको छोड़ के खोल के निकलने नहीं आएगा, वो भाग सकता है, बिल्कुल भाग जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है, वहाँ अट्रैक्टिव फोर्स लग रहा है, है ना, तो वो रिप्रेजेंट करता है कि दोनों के बीच में एक बंधन हो गया, एक Bond हो गया। Is that okay? यहाँ भी वही है, जब दो एटम आपस में कंबाइंड होते हैं तो इलेक्ट्रॉन जब जिस समय transfer करते हैं तो इलेक्ट्रॉन को transfer करते ही दोनों के बीच में एक अट्रैक्टिव फोर्स लग जाती है। उस अट्रैक्टिव फोर्स को ही हम लोग बोलते हैं Bond. Bond का मतलब ऐसा नहीं कि एक लाइन है उसको हम लोग Bond बोल देंगे। हम लोग जनरली ऐसा कंसीडर करते हैं कि अगर ऐसे कहीं लाइन देख रहे हैं तो हम लोग इसको Bond मान लेंगे। Bond वो नहीं होता है जो लाइन दिख रहा है आपको। Bond का मतलब है केमिकल फोर्स है जो दो एटम को स्ट्रांगली हेल्डेड किए हुए है, जो दोनों को पकड़े हुए है। Is that okay? ऐसे इस बॉन्डिंग के बारे में इसी चैप्टर के अंदर metal and non metal के अंदर में ही हम लोग पढ़ेंगे कोवेलेंट Bond और टाइप्स ऑफ Bond और उसके बहुत सारे कंसेप्ट के बारे में, ये बनता कैसे है और क्यों नेसेसरी है। लेकिन फिलहाल इतना समझें कि Bond क्या है, तो एक केमिकल फोर्स है जिसके माध्यम से दो एटम आपस में कंबाइंड होते हैं, ठीक है। और जो अगर कंप्लीट transfer ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बन, ये बना है तो वो आयनिक Bond कहलाएगा। कौन सा bond? Ionic bond. Is that okay? तो आप इतना का पहले स्क्रीनशॉट ले लें। अब हम और भी एग्जांपल देते हैं, जैसे आयनिक Bond में, अ, तुमको मैग्नीशियम ऑक्साइड, ठीक है, और एल्यूमिनियम क्लोराइड, इस तरीके का भी जो थोड़ा डिफरेंट हो, है ना। चलिए तो देखिए कुछ एग्जाम्पल हम लोग दूसरा नंबर एग्जाम्पल में ले लें। मान लो ले लेते हैं मैग्नीशियम, इसकी एटॉमिक नंबर 12 हो जाएगी, इसकी कॉन्फ़िगरेशन 282 हो जाएगी। ऑक्सीजन 8 हो गया, 2 और 6, ये दो इलेक्ट्रॉन लॉस करेगा, इसको ये चेंज हो जाएगा मैग्नीशियम टू प्लस में, और यही ऑक्सीजन दो इलेक्ट्रॉन गेन कर लेगा, या टू निगेटिव में चेंज हो जाएगा। यहाँ दो हो गया और यहाँ भी दो हो गया, ठीक है। कैंसिल कर देंगे तो बन जाएगा एमजीओ मैग्नीशियम ऑक्साइड। तीसरा नंबर मान लो ले लेते हैं एल्यूमिनियम एटॉमिक नंबर थर्टीन, टू एट थ्री, और यहाँ ऑक्सीजन मान लो ले ले, चलो यहाँ क्लोरीन ले लेते हैं इस बार, क्लोरीन सेवनटीन, तो क्या हो जाएगा टू एट सेवन। इसको कितनी इलेक्ट्रॉन चाहिए? इसको वन इलेक्ट्रॉन चाहिए, लेकिन यहाँ से क्लोरीन एल्यूमिनियम कितना इलेक्ट्रॉन दे रहा है? तीन इलेक्ट्रॉन दे रहा है। तो हमको तीन इलेक्ट्रॉन देना दे रहा है तो क्लोरीन भी तीन एटम चाहिए, तीन को क्लोरीन लेना होगा, तो यहाँ से एल थ्री पॉजिटिव रखना होगा, क्लोरीन यहाँ वन निगेटिव रखना होगा, इसकी वैलेंसी वन, इसकी वैलेंसी थ्री, ये थ्री यहाँ लिख दिया जाता है, ये थ्री ये वन यहाँ लिख देंगे तो हो जाएगा एल सी एल थ्री। ये थ्री यहाँ लिख दिए जो कि रिप्रेजेंट कर देगा कि क्लोरीन एक क्लोरीन के एक एल्यूमिनियम के साथ तीन क्लोरीन आपस में जुट रहे हैं। Is that okay? तो कहीं भी जो ये बन रहा है वो इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफर करके बन रहा है, इलेक्ट्रॉन अपना दे दे रहा है और कोई कंप्लीटली गेन कर ले रहा है। तो जहां कहीं भी इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफर करके बनता हो वो कंपाउंड आयनिक कंपाउंड कहलाएंगे, और दोनों के बीच में बना हुआ बॉन्ड को आयनिक बॉन्ड बोलेंगे। Is that okay? आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो अभी अभी आपने देखा reaction with metal and non metal, ठीक है। अभी हम लोग जो समझेंगे वो रिएक्शन विथ मेटल समझेंगे। रिएक्शन विथ देखो तो कभी भी दो मेटल आपस में रिएक्ट नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? हम यहां लिख दे रहे हैं ऐसे, two metals are does not combine to each other, each other. कभी भी दो मेटल आपस में कंबाइन नहीं करते। तो क्यों नहीं करते? देखो सीधा सा फंडा है, एक तो कि मेटल इलेक्ट्रॉन लॉस करते हैं और नॉन मेटल्स जो है वो इलेक्ट्रॉन गेन करते हैं, इस कारण से कॉम्बिनेशन हो जाती है। दूसरी कंडीशन ये होती है कि इलेक्ट्रॉन को शेयर करके भी कॉम्बिनेशन किया जा सकता है, लेकिन कभी भी ऐसा नहीं हो सकता है कि इधर से भी इलेक्ट्रॉन लॉस हो रहा हो और उधर से भी इलेक्ट्रॉन लॉस हो रहा हो और दोनों को आप ऐसे ज्वाइन कर दे। सेम ऐसे समझो कि इधर से भी पानी आ रहा हो, इधर से भी पानी आ रहा हो, दोनों पाइप को आपको कंबाइन करना है, कैसे संभव है? और दोनों लॉस कर रहा है, इलेक्ट्रॉन इधर से भी लॉस हो रहा है, इलेक्ट्रॉन इधर से भी लॉस हो रहा है, असंभव है वो जुड़ना आपस में कभी जुड़। इस कारण से नन ये जो मेटल्स जो होते हैं वो कभी भी आपस में कंबाइंड नहीं करते हैं, लेकिन टू नॉन मेटल्स जो होते हैं वो आपस में कंबाइंड कर लेते हैं। तो इसलिए हम लोग लिखेंगे क्या, reaction with two non metal, two non metals. तो लिखेंगे कि when two non metals are combined to each other, combined to each other, then form कोवैलेंट सबस्टेंस या कोवैलेंट कंपाउंड, कोवैलेंट कंपाउंड, ठीक है। और जो Bond बनेगी उसको हम लोग बोल देंगे क्या, कोवैलेंट Bond. तो कोवैलेंट Bond किसको बोलेंगे बाबू? तो when <clears throat> bond is formed by the sharing of electron, sharing of electron, जब Bond बनता हो किसी से, electron को शेयर करके बनता हो, तब हम लोग उसको बोलते हैं कोवैलेंट Bond. तो जैसे एग्जांपल से मान लो हम ले लेते हैं, पहला ले लिए, जैसे हम तुमको, ए, तुम कोई भी एग्जांपल ले ले, सिंपल सा मान लो, ओ एफ टू का एग्जांपल हमने लिया, ऑक्सीजन फ्लोराइड का एग्जांपल हमने लिया। तो जैसे ऑक्सीजन का सबसे पहले इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करेंगे 1 2 3 4 5 6, और कितने फ्लोरीन हैं, तो दो फ्लोरीन हैं, तो एक फ्लोरीन यहाँ लिख दिया और एक फ्लोरीन यहाँ। तो जाहिर सी बात है फ्लोरीन को कितने electron की जरूरत है, तो 1 2 3 4 5 6 7, 1 electron की जरूरत है जो इस ऑक्सीजन के इस electron, इस electron को गेन कर लेगा। 1 2 3 4 5 6 7, यहाँ भी फ्लोरीन की 7 electron है और 1 electron यहाँ से गेन कर लेगा, is that okay, और बना देगा ऑक्सीजन डाइफ्लोराइड। क्या बनाएगा, ऑक्सीजन डाइफ्लोराइड। तो यहाँ जो बॉन्डिंग हुई है दोनों के बीच में, वो electron के transfer से नहीं हुई, electron के शेयरिंग से Bond बना है। मतलब कभी भी अगर electron आपस में शेयर करके अगर बॉन्डिंग बनाते हो तो उसको हम लोग बोलते हैं कोवैलेंट कंपाउंड, और दोनों के बीच में बना हुआ Bond को बोलते हैं कोवैलेंट Bond. जैसे सेकंड नंबर और एग्जांपल ले ले, हम तुमको बोले सी सी एल फोर का बनाओ, कार्बन टेट्राक्लोराइड को, तो कार्बन ले लिए 1 2 3 4 और क्लोरीन मॉलिक्यूल 4 है, तो 1 2 3 4। क्लोरीन के आउटर मोस्ट शेल में कितने electron होंगे, जाहिर सी बात है 7, 1 2 3 4 5 6 7, 1 2 3 4 5 6 7, 1 2 3 4 5 6 7, 1 2 3 4 5 6 7। अभी कार्बन के आउटर मोस्ट शेल में 4 electron है और 4 क्लोरीन है, और सारे क्लोरीन को 1 1 electron चाहिए, तो 1 electron आप इसको देंगे, 1 electron इसको, फिर 1 electron यहाँ और 1 electron यहाँ, तो आपके सामने एक कोवैलेंट कंपाउंड कार्बन टेट्राक्लोराइड बन के आ जाएगा। और जो दोनों के बीच में जो बना हुआ बॉन्डिंग होगी वो क्या, क्या हो जाएगी बाबू, कोवैलेंट Bond. तो हमने यही कहा कि those substance which is formed by that sharing of electron is called covalent compound and the nature of the bond is covalent bond. Is that okay? तो ये इस तरीके से हमने दो एग्जांपल देखा। आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लेंगे और याद रखेंगे कि दो नॉन मेटल्स आपस में कंबाइंड करेंगे और जो बना हुआ सब्सटेंस होती है उसकी नेचर होती है कोवैलेंट की होती है, याद रखिएगा बात। Transfer of electron ionic, sharing of electron covalent. आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके और भी कुछ एग्जाम्पल हम दे रहे हैं आपको, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड को ले लो, है ना, अमोनिया को ले लो, ये सारे कोवेलेंट सब्सटेंस होंगे, ठीक है। जैसे कार्बन डाइऑक्साइड का एग्जांपल हम आपको तीसरा नंबर में दे देते हैं। कार्बन ले लिए CO2 और यहाँ बना दे, कार्बन है one two three four electron, oxygen one oxygen और वन ऑक्सीजन यहाँ one two three four five six, one two three four five six. अब दो इलेक्ट्रॉन यहाँ आपस में ऐसे शेयर कर लिया, बन गया। एक इलेक्ट्रॉन ये, एक इलेक्ट्रॉन ये, आपस में कार्बन का एक इलेक्ट्रॉन, ऑक्सीजन का इलेक्ट्रॉन, इस कार्बन का इलेक्ट्रॉन और एक से एक ऑक्सीजन का इलेक्ट्रॉन। तो देखो one two three four five six seven eight, one two three four five six seven eight, carbon भी यही अचीव कर लिया, one two three four five six seven eight. Is that okay? जितने भी होते हैं ना, थर्ड नंबर फोर और ले ले, एन एच थ्री ले ले, सिंपल सब्सटेंस हम एग्जांपल ले रहे हैं। नाइट्रोजन को हमने ऐसे लिया, नाइट्रोजन की एटॉमिक नंबर सेवन है, टू और फाइव है, हाइड्रोजन की एटॉमिक नंबर वन होगी, इसकी कॉन्फ़िगरेशन केवल वन होगी। फाइव है आउटर मोस्ट शेल में तो one two three four five, hydrogen लिया, एक हाइड्रोजन यहाँ ले लिया और एक हाइड्रोजन हमने यहाँ लिया। एक हाइड्रोजन को एक ही इलेक्ट्रॉन चाहिए क्योंकि इसको नियॉन के जैसा बनना है, है ना, बताते हैं कि क्यों बनना है। और ये जो है वो हमारे पास अमोनिया, ये भी एक कोवेलेंट सब्सटेंस है। Is that okay? देखो इसके पीछे कारण क्या है, मतलब causes of, causes of bonding. सबसे पहली बात हम करते हैं कि बॉन्डिंग की कारण क्या होती है। तो बॉन्डिंग की कारण यही होती है कि all elements, all elements are bond to be, bond to be a nearer, nearer inert, inert electronic configuration, configuration मतलब कि जितने भी एलिमेंट्स होते हैं वो सारे चाहते हैं कि हम हमेशा नज-, अपने नज़दीकी inert gas के जैसा बन जाएं। तो अपने नज़दीकी inert gas के जैसा क्यों बनना चाहता है? तो for better stability, for more stable, for क्या लिख सकते हैं, मोर स्टेबिलिटी, है ना, यहां लिख देते हैं, देखो ध्यान देना, मोर स्टेबिलिटी, है ना, है ना, सबसे ज्यादा स्टेबल होने के लिए वो चाहते हैं हम और ज्यादा स्टेबल हो जाएं, और ज्यादा स्टेबल हो जाएं, इसके कारण वो चाहते हैं कि हम क्या हो जाएं, inert gas के जैसा बन जाए। तो यहाँ देखो कार्बन जो है वो नियॉन के जैसा बन रहा है, क्योंकि carbon one two three four five six seven eight, तो आउटर मोस्ट शेल में एट इलेक्ट्रॉन है तो नियॉन के जैसा बनेगा। नाइट्रोजन यहाँ नियॉन के जैसा बन रहा है, या और भी जैसे एग्जांपल दे रहे हैं तुमको, मान लो हम, अ, सल्फर दे दे, सल्फर की एटॉमिक नंबर कितनी है, सिक्सटीन, टू ओ एट और कितना हो जाएगा सिक्स। तब सोचो ये किसके जैसा बनना चाहेगा, तो इसके पास दो, दो को के जैसा बनना चाह सकता है, नियॉन और आर्गन। आर्गन का एटॉमिक नंबर एटीन है और नियॉन का टेन है, इसकी कॉन्फ़िगरेशन टू एट है, इसकी कॉन्फ़िगरेशन टू एट एट है। अब देखो सोलह है तो सोलह में दो जोड़ दो, सोलह में दो इलेक्ट्रॉन गेन कर लेगा तो ये अठारह हो जाएगा, सोलह में से छह इलेक्ट्रॉन को रिलीज करेंगे तब ये दस होगा।
तो ये थोड़ा डिस्टेंस पर है, तो इस कारण ये थोड़ा डिस्टेंस पर है, ये थोड़ा नियर है, तो दो इलेक्ट्रॉन ये गेन करना चाहेगा, तो सल्फर जो है वो इसके जैसा बनने का, किसके जैसा, आर्गन के जैसा। तो आर्गन के जैसा बनने के लिए वो क्या करेगा, दो इलेक्ट्रॉन को गेन कर लेगा। तो जब गेन करेगा तो निगेटिव, जितना निगेटिव चार्ज, जितना इलेक्ट्रॉन गेन करता है उतना निगेटिव, जितना लॉस करता है उतना पॉजिटिव चार्ज अपीयर होता है। Is that okay? तो और याद रखिएगा कि ये जो है वो काउजेज जो है बॉन्डिंग की, ये तीन तरीके से वो अचीव कर सकता है। आप इसका भी स्क्रीनशॉट पहले ले लीजिए। बॉन्डिंग जो है ना वो तीन तरीके से बनाएगा। पहला कैसे बनाएगा बाबू, तो पहला बना सकता है transfer ऑफ electron. हम लिख दे रहे हैं, है ना, लिख दे रहे हैं कि bonding is form, bonding is what Babu, form by three method, by three base लिख देते हैं, बेज। पहला है उसमें कौन, transfer of electron, transfer of electron मतलब कि इलेक्ट्रॉन को transfer करके। तो जैसे सोडियम है, सोडियम की 11 है, है ना, 281, इसकी कॉन्फ़िगरेशन हो गई, तो 281 है, तो देखो ये नियॉन के जैसा बनना चाहेगा, नियॉन के एटॉमिक नंबर 10 है, तो 1 इलेक्ट्रॉन रिलीज कर देगा, और नियॉन की कॉन्फ़िगरेशन 28 होती है तो ये इसके जैसा बन जाएगा, तो ये 1 इलेक्ट्रॉन रिलीज कर दिया, तो ये लॉसेज हो गया। और जैसे दूसरा हम तुमको दे दें, मान लो कि किसको दे दें, सोडियम है, चलो पोटेशियम, कैल्शियम को ले लेते हैं। कैल्शियम के एटॉमिक नंबर है 20, 2 8 8 2। अब ये जो है वो किसके जैसा बनना चाहेगा, आर्गन के जैसा, 18, तो 2 8 8, दो दो इलेक्ट्रॉन ये लॉस कर देगा अपना ऐसे, ठीक है। तो ये transfer of electron. दूसरा जो तरीका हो सकता है वो हो सकता है gain of electron, gain of electron, जिसका भी अभी अभी हमने एग्जांपल दिया था सल्फर का, या क्लोरीन भी हो सकता है, ये भी इलेक्ट्रॉन को गेन करेगा, या तुम्हारा नाइट्रोजन हो गया, ऑक्सीजन हो गया, है ना, फ्लोरीन हो गया, ये सारे जो है वो इलेक्ट्रॉन गेन करेंगे, ठीक है। और तीसरा जो तरीका होता है वो होता है बॉन्डिंग बनाने का sharing of electron, sharing of electron. तो शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन में याद रखना दो चीज होंगे। ए नंबर में an element having 4 electron in outermost shell, in outermost shell. पहला तो कि वैसे एलिमेंट कंबाइंड करेंगे और कोवैलेंट सब्सटेंस बनाएंगे और शेयरिंग करेंगे जिसके कि एल-, जिसके कि आउटर मोस्ट सेल में कितना इलेक्ट्रॉन हो, 4 इलेक्ट्रॉन हो। और बी कंडीशन जो ये है कि two non metals Two non metals are combined to each other, combined to each other. मतलब कि पहला कंडीशन ये हो सकता है कि वैसे सब्सटेंस जिसके आउटर मोस्ट शेल में फोर इलेक्ट्रॉन हो तो वो कोवेलेंट सब्सटेंस बनाएंगे, और साथ ही साथ आप ये भी चेक कर लेंगे कि कंबाइंड होने वाले दो सब्सटेंस जो हैं वो दोनों ही नॉन मेटल्स हैं या फिर दोनों ही इलेक्ट्रोनिगेटिव हैं, तो ऐसी स्थिति में भी वो शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन करेंगे, ठीक है। तो ये कोवैलेंट बनाएंगे। ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन मतलब आयोनिक, और ये दोनों जो है वो आ जाएगा कोवैलेंट में, याद रखना ये दोनों जो है वो कोवैलेंट में आ जाएगा। Any problem? No. तो एक हम इस कोने में आपको एच डब्ल्यू में दे रहे हैं, आप ये बताएंगे कि पोटेशियम की नेचर क्या होगी, के सी एल का नेचर क्या होगा, आयनिक है या कोवैलेंट है। पहला कमेंट बॉक्स में हमें बताओ के सी एल जो है वो कोवैलेंट है या फिर आयनिक है। और दूसरा बताओ, बहुत इजी देंगे कि SO2 sulphur dioxide जो है वो कोवैलेंट है या आयनिक है। ये दोनों बताओ, ये आयनिक है या कोवैलेंट है, ये कोवैलेंट है या आयनिक है। Is that okay? तो आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये बहुत ही छोटा टॉपिक था कि किस तरीके से रिएक्शन करता है और क्यों करता है, तो हमने बताया कि क्यों करता है, वो इसलिए क्योंकि वो inert gas के साथ बनना चाहता है, और उसके तरीके कौन-कौन से हैं, तो तीन तरीके हैं, और कैसे करता है वो भी बताया, लॉस और गेन, जितने भी कंसेप्ट थे है ना, बेसिकली हमने इसको क्लियर किया है इसके अंदर में। अगर तब भी इसको अगर आपको समझ ना आया हो या फिर कोई डाउट रह गया हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम जरूर आपको क्लियर करेंगे। तो इस लेक्चर के अंदर आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।